हाय फ्रेंड्स, आगे हम एक नए वीडियो के साथ द मोस्ट अवेटेड वीडियो सहजन के फूल की सब्ज़ी। वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने ले लिए आधा किलो सहजन के फूल। सिंधी में इसे हम SwanjhareJaGulah बोलते हैं। सब्ज़ी बनाने के लिए हमें पहले सहजन के फूलों को साफ़ करना पड़ेगा। हम डंठल निकाल देंगे और सिर्फ फूल ही रखेंगे। सारे डंठल निकाल दिए और फूल और छोटे फूल सब हमने साफ़ कर दिए। सहजन के फूल हमें विंटर टाइम में इजीली मिल जाते हैं। एक सिपड़ी हांडी में पानी को उबालकर उसमें सहजन के फूल रखेंगे और दो तीन उबाल आने तक इसे गैस पर रखेंगे। बिटरनेस कम करने के लिए कोई लोहे की चीज़ को गरम करके पानी में डाल देंगे दो तीन सेकंड के लिए। गैस बंद कर देते हैं, ढक्कन लगा देते हैं ठंडा होने के लिए। आठ से दस घंटे हो गए हैं। पूरा पानी निचोड़ के सहजन के फूल को अलग कर देंगे। इस सब्ज़ी में बिटरनेस बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए हमें इसे उबालना पड़ता है। साथ ही साथ ये हेल्थ वाइज बहुत हेल्दी सब्ज़ी है। फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल DeepaNLalwani को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। एक बार फिर से सिपड़ी हांडी में पानी को उबालेंगे और उसमें उबले हुए सहजन के फूल डाल देंगे। दो तीन उबाल आने तक हम इसे गैस पर रखेंगे। ढक्कन लगा देंगे और गैस को स्लो कर देंगे। चेक कर लेते हैं, सहजन के फूल सॉफ्ट हो गए हैं और अच्छे से पक गए हैं। थोड़ा ठंडा होने के बाद अब हम इसमें से पानी निकाल देते हैं। बिल्कुल पानी निकाल देंगे। फ्रेंड्स, हमें मोटिवेट करने के लिए वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को वीडियो शेयर करें, कमेंट करें। पूरा पानी निकाल दिया। अब हमें चाहिए तीस ग्राम हरी लहसुन, आधा किलो टमाटर, दो से तीन हरी मिर्च, सबको हमने चॉप कर लिया। सिपड़ी हांडी में दो करची तेल को गर्म होने रख देंगे। जैसे ही तेल गर्म होता है, हम सफ़ेद लहसुन का वाइट वाला हिस्सा तेल में डाल देंगे। हल्का सुनहरा होने तक हम इसे भूनेंगे। अब हम इसमें कटे हुए टमाटर डालेंगे और इसे सॉफ्ट होने तक भूनेंगे।
टमाटर को अच्छे से तेल में भूनेंगे और कटी हुई हरी मिर्च इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें हरे लहसुन की पत्तियाँ डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, स्वांजरे की सब्ज़ी एक सिंधी ट्रेडिशनल डिश है जिसे हम चपाती डोडे के साथ खाते हैं। टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं और कॉर्नर से तेल भी बाहर आ रहा है। अब हम इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक या नमक स्वाद अनुसार ऐड कर देंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसमें सहजन के फूल डालेंगे जिसे हमने उबाल के रखा था। अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी एब्जॉर्ब होने तक हम इसमें सहजन के फूल पकाएंगे। फ्रेंड्स, इस विंटर टाइम में आप ये सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करें। ये एक हेल्दी डिश भी है। स्वांजरे को हम अच्छे से भूनेंगे और मिक्स करेंगे। जब तक इसमें किनारों से तेल नहीं निकल आता तब तक हम इसे पकाएंगे। अब हम इसमें हरा धनिया डाल देते हैं। सब्ज़ी का पूरा पानी सूख गया है और किनारों से तेल निकलना भी शुरू हो गया है। सब्ज़ी बनकर रेडी है। सब्ज़ी का कलर, टेस्ट और खुशबू बहुत बढ़िया है। फ्रेंड्स, ये recipe आपके साथ शेयर करके बहुत ही अच्छा लगा। चलिए स्वांजरे की सब्ज़ी को हम डोडे के साथ सर्व करते हैं। Thank you for watching my video.